Hello guys, good morning, welcome to your YouTube channel younger age. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Self Given Exam Analysis के बारे में। 1 सितंबर 2024 को IFSCA grade A का एग्जामिनेशन हुआ था, उसमें मेरे अटेम्प्ट क्या रहे मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए। उसके पहले अगर आपने अभी तक हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया, इसको जरूर से ज्वाइन करिए, साथ ही साथ व्हाट्सएप चैनल जरूर से ज्वाइन करिए। इसमें मैं सारे वीडियो लिंक शेयर करता हूँ, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो बात करते हैं पेपर वन के बारे में। देखो पेपर वन ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, बहुत ईजी था। इसमें आराम से कोई भी तीस मार्क्स इजीली स्कोर कर सकता है। मैथ्स और रीजनिंग मिला के ही तीस मार्क्स इजीली हो जाएंगे उसके, या फिर चालीस मार्क्स इधर से हो जाएंगे और चालीस मार्क्स पेपर टू में आपको स्कोर करना है, मतलब टोटल अस्सी मार्क्स स्कोर करना है मिनिमम, तभी जाके फेज वन क्वालिफाई होगा। ओके, तो मेरे हिसाब से पेपर वन मैंने दिया तो इजी ही था। एक्चुअल में क्या हुआ, एनएचबी और इसका एग्जामिनेशन दिया तो मैं बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो गया क्वेश्चन में कि कौन सा क्वेश्चन एनएचबी में पूछा था, कौन सा क्वेश्चन इसमें पूछा था। ठीक है, तो पूरा खिचड़ी हो चुकी है, लेकिन फिर भी जितना मुझे याद है मैं आपको बताऊंगा। जीए में मैंने छह अटेम्प्ट किया है और एक बात बता दूं, इसमें कोई भी सेक्शनल कट ऑफ नहीं था, तो किसी में जीरो भी स्कोर कर रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें। ओके, ओवरऑल थर्टी परसेंट इसमें मिनिमम चाहिए। तो जीए में मैंने छह अटेम्प्ट किया है, इसमें जो है बहुत सारे क्वेश्चन थे। फॉर एग्जांपल, अब वो जीए में क्वेश्चन पूछा गया या फिर पेपर टू में पूछा गया, उसमें मैं कंफ्यूज हो गया हूँ। इसमें जो है ट्रेजरी बिल का मैक्सिमम जो डेज था उसका लिमिट एक पूछा था। एक गोल्ड वाला क्वेश्चन पूछा था कि ट्रस्ट जो है उसके पास जो है कितना गोल्ड हो सकता है, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड ऐसा कुछ था, गोल्ड कितना हो सकता है। ठीक है, इसके बाद जो है जीडीपी फोरकास्ट पूछा था एनएसओ का, जीडीपी फोरकास्ट पूछा था दो हज़ार बाईस तीस कितना था करके। उसके बाद सेल्फ हेल्प ग्रुप का पंच सूत्र क्या है, तो जो पांच सूत्र दिए गए थे उनमें से पूछा गया था कि इनमें से ऐसा कौन सा नहीं है। ठीक है, ये एक जीए में क्वेश्चन पूछा गया था। फिर उसके बाद यूपीआई से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया था, मतलब बैंकिंग अवेयरनेस जो है वो स्टैटिक पूछा गया था, बहुत पुराना वाला, जैसे कि यूपीआई जो है पे नाउ के साथ लिंक किया गया है, तो वो पेनाउ जो है कहाँ की कंपनी है, तो सिंगापुर की है I think वो। Then UPI से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा गया था, वो मुझे याद नहीं है। तो इतने ही जो है जीए के क्वेश्चन पूछे गए थे, ज्यादातर मुझे समझ में आ रहा है। जो बैंकिंग अवेयरनेस के क्वेश्चन है वो पेपर टू में भी देखने को मिले थे, बहुत सारे क्वेश्चन थे। लास्ट ईयर जो है मैं कुछ भी पढ़ के नहीं गया था, रैंडम एग्जाम देके आया था, लेकिन इस बार मैं थोड़ा बहुत पढ़ के गया था तो क्वेश्चन मैं अटेम्प्ट कर पाया। ठीक है, इंग्लिश की अगर मैं बात करूं, इंग्लिश काफी इजी था, बहुत ज्यादा डुएबल था। इंग्लिश का क्या क्या पूछा था मुझे तो आइडिया ही नहीं है, मैं भूल चुका हूँ। तो टोटल तेईस अटेम्प्ट मेरे इंग्लिश में हुई है। ठीक है, आउट ऑफ पच्चीस, तेईस मैंने इंग्लिश में किए हैं। रीजनिंग की अगर मैं बात करूँ तो रीजनिंग में बाईस अटेम्प्ट यहाँ पे मैंने किया है। तीन क्वेश्चन मैंने छोड़ दिया, तीन क्वेश्चन वो I think वही थे, स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन थे, उनको छोड़ दिया मैंने। ठीक है, पैटर्न बहुत इजी था। इसमें जो है दो या तीन पजल पूछे गए थे। पहला वाला जो है टेन बॉक्स वाला पजल था, दूसरा वाला जो है आठ परसेंट का था, चार इनसाइड फेस कर रहे थे, चार आउटसाइड फेस कर रहे थे। ये कंफ्यूजिंग था ये वाला पजल। ठीक है, अगर कोई ऐसे बना रहा था कि Inside outside inside outside ऐसे, वो उसका तो गलत ही होगा, ठीक है। वो क्या था, पूरे के पूरे आठ परसेंट थे और उसमें से कोई भी इनसाइड देख सकता था, कोई भी आउटसाइड देख सकता था। तो ये अगर इस तरीके से बनाए होंगे तो बना होगा। देन लीनियर वाला कुछ पजल था एक आई थिंक, या फिर नहीं था, मुझे आइडिया नहीं है। देन इनइक्वालिटी के क्वेश्चन पूछे गए थे आई थिंक, नॉट फॉलो ऐसे कुछ था, नॉट फॉलो वाले क्वेश्चन कुछ थे वहां पे, दो तीन क्वेश्चन थे। तो इसी तरीके का था। मैंने जो है टोटल बाईस अटेम्प्ट किया है। चलो आया था या नहीं मैं भूल चुका हूँ, ठीक है पूरा। बाकी मैथ्स पे आते हैं। मैथ्स में मैंने ट्वेंटी अटेम्प्ट किया है। मैथ्स का डीआई एक आया था, काफी अच्छा डीआई था यार, बहुत अच्छे डीआई, मतलब जो ये एग्जाम ले रहा है ना आईबीपीएस, डीआई बहुत अच्छे दे रहा है। देखो कैसा था, one two three four five ऐसा कुछ दिया गया था, एबीसीडी नहीं क्या ऐसे दिया गया। टोटल चिल्ड्रन की वैल्यू दी गई थी आई थिंक, ठीक है, चिल्ड्रन की वैल्यू दी गई थी और चिल्ड्रन एंड एडल्ट का इधर रेशियो दिया गया था, तो आप इजीली निकाल सकते थे उसको। इसमें कम से कम पांच छह क्वेश्चन होंगे, इसमें छह क्वेश्चन के आसपास होंगे। देन सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन पूछे गए थे, नंबर सीरीज आई थिंक था या फिर क्वाड्रेटिक इक्वेशन था, पता नहीं। उसके बाद जो है अर्थमेटिक के क्वेश्चन थे जो कि काफी ठीक ठाक लेवल के थे यार, अर्थमेटिक के क्वेश्चन ईजी था मैथ। तो इस तरीके से टोटल मेरे अटेम्प्ट जो है इकहत्तर हुए और इसमें से चालीस मार्क्स तो इजीली आ जाएंगे। इंग्लिश भी इजी था, एरर के क्वेश्चन थे, वर्ड स्वैप वाले क्वेश्चन थे, आरसी था एक, आरसी था मतलब में एक मार्किंग करके सिनोनिम पूछा गया था, काफी अलग सा आरसी था, ट्री के बेस पे था, कुछ ट्री जायंट ट्री या फिर जो ट्री खाते हैं किसी इंसेक्ट को, उस तरीके का जो ट्री है उस पे बेस पे था आई थिंक। ओके, तो इकहत्तर अटेम्प्ट थे। मुझे लगता है कि इसका तो पेपर निकल जाएगा, पेपर वन निकल जाएगा ये। अब बात करते हैं पेपर टू। देखो पेपर टू जो है बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन थे वो, अगर पढ़ा होता मैंने तो बहुत अच्छे से कर पाता यार, लेकिन लास्ट टाइम में जितना कर सका उतना किया मैंने। फॉर्मूले अगर याद रखता ना तो दो से तीन क्वेश्चन मेरे इजीली हो जाते। फॉर्मूले पे क्वेश्चन आए थे, मतलब न्यूमेरिकल आए थे इसमें, दो से तीन क्वेश्चन हो जाते उसमें। बाकी पूरे सिलेबस पे क्वेश्चन थे मेरे, इसमें टोटल जो है थर्टी एट अटेम्प्ट हुए out of fifty. Twenty eight question जो है मैंने नाइन्टी फाइव एक्यूरेसी के साथ है, और जो ये टेन क्वेश्चन मैंने किया लास्ट में वो फिफ्टी फिफ्टी वाले हैं। अब मैंने उनको जो है मार्क फॉर रिव्यू करके सेव करके मार्क फॉर रिव्यू किया था। अब वो इवेल्युएट होंगे, लास्ट में लिखा तो था कि इवेल्युएट होंगे करके दस क्वेश्चन। देखते हैं अब क्या होता है रिजल्ट के बारे में, काउंट होते हैं या नहीं। मेरे हिसाब से तो काउंट होना चाहिए। तो इसके क्वेश्चन ईजी थे यार, बस पढ़ना था, ठीक है, इजी थे, बस पढ़ना था। इसमें बैंकिंग अवेयरनेस बहुत घुसा था, बहुत बैंकिंग अवेयरनेस का क्वेश्चन पूछा गया था इसमें। और हाँ, जीए में या फिर कहाँ पे मुझे नहीं आइडिया, वो नासा वाला क्वेश्चन पूछा गया था, नासा नहीं चंद्रयान वाला क्वेश्चन पूछा गया था कि इनमें से कौन सी स्पेस एजेंसी है जो चंद्रयान में सपोर्ट किया या फिर ऐसा कुछ किया, वो क्वेश्चन पूछा गया था। और हाँ, एक और क्वेश्चन पूछा गया था इसमें आ, पेपर टू में आई थिंक है कि पार्टनरशिप जो होता है ना, उसका एक्ट है नाइनटीन थर्टी टू, उसके अकॉर्डिंग मैक्सिमम मेंबर कितने हो सकते हैं पार्टनरशिप में, ठीक है। तो उसका ऑप्शन बहुत सारे थे, मैंने उसमें जो है दस टिक किया है, मेरा गलत है या सही है मुझे पता नहीं है। जब मैंने पढ़ा तो ये पता चला कि बिजनेस अगर कर रहे हैं तो मैक्सिमम दस हो सकते हैं, या फिर कुछ और अदर कर रहे हैं तो बीस हो सकते हैं मैक्सिमम। अब क्वेश्चन में बिजनेस से रिलेटेड कुछ था नहीं और कुछ था नहीं, तो मुझे पता नहीं वो सही है या गलत। पूरा किस्मत पे है, अगर निकल गया तो भाई पेपर टू मैं बहुत मेहनत से दूंगा, अगर नहीं निकला तो कोई बात नहीं, देखते क्या होता है। मतलब कॉन्सेप्ट के बेस पे क्वेश्चन थे, अगर वो कॉन्सेप्ट आपने पढ़ लिया ना, कॉस्ट वाला ये सब चीजें, तो वो आराम से आप कर सकते थे क्वेश्चन, इस तरीके से थे। अच्छे से पढ़ा होता तो काफी अच्छे क्वेश्चन और कर पाता था, ठीक है। तो ये था एनालिसिस बाकी आप कमेंट बॉक्स में बताना आपके कितने क्या अटेम्प्ट रहे हैं। देखो अटेम्प्ट तो सबने किए, लेकिन एक्यूरेसी होना चाहिए यार। इसमें मिनिमम अगर 40 आ गए, पेपर टू में मेरे मिनिमम 40 आ गए तो ये पेपर मेरा निकल जाएगा, नहीं तो प्रॉब्लम हो जाएगी लास्ट ईयर की अगर मैं बात करूँ तो मेरे ट्वेंटी नंबर आए थे इसमें, पेपर टू में ट्वेंटी नंबर आए थे लास्ट ईयर मैंने जब दिया था, जब स्कोर कार्ड चेक किया तो ट्वेंटी या फिर ट्वेंटी टू नंबर थे, जो कि बिना पढ़े मैं ऐसे ही गेस वर्क करके आ गया था। बस जो मेरे को मन में आ रहा था टिक करके आ गया था, पूरे के पूरे पचास के पचास या फिर कुछ तो भी मैंने क्वेश्चन अटेम्प्ट किया था, ट्वेंटी मार्क्स आए थे। इस बार देखते, इस बार तो थोड़ा एक्यूरेसी से किया है, देखते क्या होता है। छोटा सा अपडेट था, बाकी वीडियो पसंद आया लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करना।